वाल दोस्तो इन टोड़ेस वीडियो में आपको इंडिया में मिलने वाले टॉफ वाइब बेस्ट हैंड मिक्सर्स बताने वाला हूँ यह जो हैंड मिक्सर्स है ना 900 रुपे से लेके 2000 रुपे तक के बज़ेट में आ जाते हैं मिन्वाइल अगर आप एक हैंड मिक्सर्स लेने वाले हो तो मेक्शियर वीडियो का पूरर जरूर देख लेना पांचो ही मिक्सर्स की बेस्ट इसकाउंटेट बाइंग लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे आपको बाकि अगर आप एट एट रहाप पर नए हो तो 100-200W की आती है लाइफ इसकी बेशक काफी जाथा एक लेकिता है इशुओ इस वेटज लग थाइसजोग तो फोड़े हैवी टास्क जो होते हैंज़ों 300 वाले हैंड मिक्सर अच्छे से करा देते लेकिन अगर आपका बज़ट कम है तो इसमें इतनी ही वाटेज की थे मिक् हो गया इस प्राइज में definitely you can check this one link description में मिल जाएगा इनका 300 watt वाला hand mixer यह जो mixer है इनालसा से जादा महेंगा नहीं आता बट इसका जो build है वो literally काफी अच्छा निकल के आता है आपको 300 watt की motor देखने को मिलती है तो थोड़ा जादा पावरफुल जादा durable निकल के आता है बाकि यहां पर आपको दो stainless steel beaters मिलते हैं दो duff hooks मिलते हैं जो कि आपके तीनो चारों करा देंगे like mixing, beating, blending and all यहां पर आपको base stand भी मिल जाता है आइबल भी एक well known अच्छा खासा brand है in kitchen accessories आपको 1150 rupees में यह mixer देखने को मिल जाता है जो कि अपनी price पे काफ अच्छा perform करता है so at number 4 you can check this one now guys here comes the third one यह आपको borosil की तरफ से इनका smart mix देखने को मिलता है यह जो hand mixer है na 300 watt की weightage के साथ ही आता है overall इसका जो build है ना इनालसा जैसा ही देखने को मिलता है बट उससे थोड़ा premium है लेक हाथ में लेने में cheap नहीं लगता बाकि आपको दो डफूक्स एंड दो stainless steel beaters मिल जाते हैं आपर जो total speeds है ना वो आपको 5 ही देखने को मिलती है बाकि एक आपको container मेल जाता है इनके साथ में free of cost जो कि आपके हर काम में help कर देता है अब यह जो hand mixer है ना थोड़ा सो ओवर प्राइस जाता है 1850 रूपीज के आसपास उससे अच्छा better होगा आपाई बेलो बट यह mixer अगर आपको 1500 तक मिले देन यू कें चेक दिस आउट की पोरो से लभी काफी अच्छा brand यह आपको दो साल की warranty देते हैं नाओ guys here comes the second one which is agaro elegant hand mixer यह guys agaro की तरफ से आने वाला यह जो hand mixer है ना इसका build stainless steel का देखने को मिल जाता है आपको तो मतलब build में तो सबसे best निकल के आता है literally काफी durable hand mixer है यह and easy to use है like आपको एक handle मिल जाता है आपको यहाँ पर total लगबक 6 speed settings मिल जाती है and एक turbo function मिलता है जो कि लगबक सभी beaters देते हैं आपको stainless steel beaters मिलते हैं and stainless steel के ही आपको defox भी मिल जाते हैं यहाँ पर mixing, whisking, beating, kneading, kneading सारे काम हो जाते हैं अब यह जो hand mixer है यह भी 300 watt की weightage के साथ ही आता है पाकी 3 mixers के मुकाबले काफी अच्छा perform करता है औरंटे की बात करूँ तो वो आपको 1 year की देखने को मिल जाती है अगारो की तरफ से यह जो hand mixer है आपको केवल 1500 रुपीज में मिल जाएगा at this budget you must check this out जो कि आपको philips का HR3705 मिलता है यह जो hand mixer है ना 1 रखने के काफी सारे रीजन से सबसे बहले बात करूं इसके बिल्ड की तो काफी convenient and premium बिल्ड निकल के आता है यह फिलिप्स अपने आप में well known brand है overall इसका build in plastic body सबसे अच्छा निकल के आता है in total 5 speed modes मिलते है with turbo button like others 2 stainless steel की आपको beatres मिल जाते है और 2 dove hooks मिलते है and यहां पर जो weightage है वो आपको same 300 watt की ही मिलती है but while using यह जो 300 watt है na actually 300 watt की तरह काम करता है like जो borosil and ibell है ना उनके मुकावले यह bitter literally काफी अच्छा perform करता है फिलिप्स का यह जो hand mixer है थोड़ा सा महंगा आता है 2300 रुपे के आसपास तो अगर आपका इतना budget नहीं है तो आप बाकी मैंसे कोई भी check out कर सकते हो बट अगर the best value चाते हो brand and आपके product की तरफ से यह वाला check out कर सकते हो बाकी guys आज की इस वीडियो में बस इतना ही अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो like करना नीचे आपको बताओ इन में से कौन से एंड मिक्सर आप लेने वाले हो या ओल्डेडी ले चुके हो मैं आपसे मिलता हूं जल्दी ही किसी नई वीडियो में किसी ने topic के साथ में